नमस्कार दोस्तों, मैं Pandey sir Lakshya Defence Academy Morar की तरफ से आज आपका पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं बेटा आप सभी अच्छे और ठीक होंगे। प्रमुख धर्मों में अपना जो हिस्ट्री का टॉपिक है, अपना आज वीडियो पार्ट थर्टी थ्री है, जिसमें प्रमुख धर्म अपने चल रहे हैं। प्रमुख धर्मों में आज अपन हिंदू धर्म लेकर हाजिर हुए हैं। तो हिंदू धर्म के बारे में आप सभी को अच्छी खासी नॉलेज होगी। हिंदू धर्म विश्व के प्रमुख धर्मों में प्राचीनतम सबसे पुराना धर्म है, ठीक है। हिंदू धर्म के बारे में सबसे क्या है कि सबसे पुराना धर्म है, इसे सनातन धर्म के नाम से भी जाना जाता है। हिंदू धर्म एक ऐसा धर्म है जिसका कोई संस्थापक नहीं है, यही नहीं पता इसका संस्थापक कौन है। सभी धर्मों के संस्थापक के बारे में नॉलेज है। रामायण, महाभारत, भगवत गीता एवं पुराण हिंदू धर्म के प्रमुख ग्रंथ हैं, ठीक है। और हिंदू धर्म के पूजा स्थल को क्या कहा जाता है? मंदिर कहा जाता है। और सर्वप्रथम गुप्त काल में विभिन्न देवी देवताओं की मूर्ति बनाकर पूजा की जाने लगी थी। हिंदू धर्म के बारे में आपको इतना ही ध्यान रखना है, यही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सबसे पुराना धर्म है, कोई संस्थापक नहीं है। रामायण, महाभारत, भगवत गीता और पुराण इसके प्रमुख धर्म ग्रंथ हैं। नेक्स्ट है अपना शैव धर्म। भगवान शिव की आराधना से संबंधित धर्म को शैव धर्म कहा गया। भगवान शिव की पूजा उपासना करने वाले उपासकों को क्या कहा गया? शैव कहा गया। ऋग्वेद में शिव भगवान के लिए अपना किस शब्द का प्रयोग किया गया बेटा? रुद्र शब्द का उल्लेख है। अथर्ववेद में शिव को भव, सर्व, पशुपति, भूपति कहा गया। मत्स्य पुराण में शिवलिंग का पहला स्पष्ट वर्णन मिलता है और सिंधु घाटी सभ्यता से भी शिवलिंग के प्रमाण मिले हैं। शैव धर्म के बारे में आपको इतनी नॉलेज पता होना चाहिए, ठीक है। तो अपन ने प्रमुख धर्मों के बारे में अपन ने जितने भी धर्म थे, शैव धर्म थे, सिख धर्म था, पारसी धर्म था, यहूदी धर्म था और इस्लाम धर्म था, ईसाई धर्म था, इन धर्मों के बारे में अपन ने देखा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में अपन इन जितने भी प्रमुख धर्म अपन ने पढ़ाए हैं, क्योंकि अपन जैन धर्म और बौद्ध धर्म का तो एमसीक्यू पहले ले चुके हैं, उसको बारे में पहले ही बता चुके हैं। इसके अलावा जितने भी धर्म हैं उनके अपन नेक्स्ट वीडियो में एमसीक्यू लेकर हाजिर होंगे। आज के लिए बेहतर इतना ही। जय हिंद, जय भारत। आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें।